तो दोस्तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे Nokia के latest upcoming smartphone के बारे में यानि Nokia X70 Pro के बारे में तो दोस्तो ये वीडियो concept and prediction पर बेज है तो चलिए इस वीडियो को start करते हैं तो दोस्तो start कर लेते हैं इस smartphone के camera से तो यहाँ पर आपको back side पर 200 megapixel का Penta camera मिलेगा यानि back side पर आपको 5 camera दिये गए हैं यहाँ पर आप 120 एक zoom कर सकते हैं इस phone से और इस phone से आप 8K recording कर सकते हैं 20 megapixel का ultra wide angle दिया गया है 12 megapixel का telephoto और 5 megapixel का micro और 2 megapixel का देपसन से दिया गया है 24 megapixel का आपको पंचल कटाउट में camera देखने को मिलता है इसमें आपको OS का support मिलेगा साथी में साब 4K recording कर सकते हैं और साथी में face beauty और portrait शोड भी ले सकते हैं और दोस्तों ये phone advanced technology सार आता है यहाँ पर आपको बेक साइट पर 2 इंच का display दिया गया है बात कर लेते हैं इस smartphone के OSN performance की तो यहाँ पर आपको दोस्तों के तरफ से snapdragon का 8 triple वाला पसर मिलता है जो की 5G को support करता है और यहाँ पर दोस्तों आपको phone के अंदर liquid cooling का support दिया गया है जो आपके hitting temperature को control करता है और साथ ही मैं आपको दोस्तों gaming experience जो है काफी अच्छा होगा यहाँ पर आप PUBG, Free Fire, Call of Duty ऐसे game जो है वो बीना lag और slowdown के smoothless पर खेल सकते हैं बात कर लेते हैं इस smartphone की battery life की तो यहाँ पर आपको 6500 mAh का battery मिलेगा और 80 watt का आपको fast charging मिलेगा box के यहाँ पर आपको 6.7 इंच का Full HD Plus AMOLED display मिलेगा तो यहाँ पर आपको जो view angle है काफी अच्छे देखने को मिलेगे अगर आप YouTube, Netflix, Amazon Prime देखोगे इस phone में आपको 144 Hz का high refresh rate का support दियागा है साथी में जो phone है वो in display fingerprince ने के सार आता है और यहाँ पर आपको back और front में Gorilla Glass 6 का production भ जाता है जो कि काफी बड़िया लगता है दिखने में और नीचे की तरफ आपको Nokia का branding दिया गया है और यह phone जो गोरिला Glass 6 के protection के सार आता है बात कर लेते हैं other feature की तो यह phone जो वो dual 5G को support करता है और उसी के सार टाइप C port, mic, 3.5 audio jack and stereo speaker and Dolby का support भी मिल जाता है इस phone में और दो दो 2022 में launch होगा लेकिन unofficial है कि कब launch होगा यह तो जब भी जो जान करी आएगी मैं आपको बता दूँगा बात करते हैं pricing की जो 45,000 रुपे के plus इसका जो price हो सकता है तो दो 45,000 रुपे के अंदर आपको क्या क्या मिल जाता है मैं आपको बता रहता हूँ तो यहाँ पर आपक साइड में 2 इंच का डिस्प्ले भी मिल जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर आपको 6,500 एमेच का बेटरी मिलता है 80 वाट का fast charging मिलता है और यहाँ पर आपको 6.7 इंच का Full HD Plus AMOLED डिस्प्ले मिलता है जो की 144 हर्ट के रिफुर्ट के सार आता है तो इतना कुछ मिलता आपको त इसी वीडियो देखने के सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक कर सकते हैं वीडियो चलिकने पर लाइक कर दिएगा जारा जारा वार्स तो फेस्बूक पर शेयर कीजिएगा जैहिं जैबरत बंदे मातम दुस्तों